मैं आपको आज कुछ इंट्रेस्टिंग बनाना सिखा रही हूँ यह है मेरे सासुमा जी और वो बना रही है मक्के के आटे के कपकड वो सही में टेस्ट में पहुत ही अच्छे लगते हैं आप एक बार जरूर ट्राइ करना उन्होंने वो छाच रहता है उसमें वो छाच उब गाले है और चाच छास के अंदर मक्के का अटा और थलका सा कीव का अटा डाला है यह समिजी रा अजवाईन फर्म पार में डालते है और अध्यु डाला है और यह उभल रहा है और यह खोलते जा रहे है जैसे वह आठा था इसक्ठाना जाये अantically के सुछना पराशिकी सश् जाए रहे हैं अच्छे से चोड़ जाएगा तो उसको ढखके थोड़े दिर रख देंगे फिर रखके उसको हलका सा थंडा गरम रहेगा तब उसके लुईया बनाएंगे और फिर लुईया बनाके बाद में वो जैसे हम पपड बनाते वैसे दोनों साइट पन्नी लगाएंग और बेच में लुईया रखके खल के हाथ से बेलेंगे वैसे उनकी हैबिट अच्छी है उससे अच्छा बेला जाता है मेरे से उतना अच्छा नहीं होता है क्योंकि मैं इधर गुजरत की ही और वो उधर MP के है तो उससे अच्छा पापड बनाते हैं हम यहां गुजरत में चावर के पपड बनाते हैं और वो छास में नहीं भीगाते हैं ऐसे ही पानी से बनाते हैं मुझी इधर का जादा अच्छा लगता है और उनको वो उधर के साटके तो वो ऐसा बूलते है कि हम उधर के पपड अच्छा लगते हैं इधर के पपड फिक्के फिक्के रहते हैं में जिसकी चोईस और मैं अच्छा से खोल रहा है लगता है अच्छा से अब भी हुआ हैं इसे मैंने खुट ने ट्राइड ने किया तो आये है तो वह बना रहे हैं मैं भी वो जाएंगे बात में में ट्राइ करूंगी क्योंकि सीखने के कोई उमर नहीं होती है यह हम कभी भी सीख सकते हैं तो अच्छा है नहीं अच्छा अच्छा सीखो अच्छा अच्छा बनाओ अच्छा अपने परिवार को खिलाओ तो सब भी खूश रहते हैं अपने से अच्छा ही है कुछ करने लगो क्या है अब इसको ना गाइस उसको ढख लेंगे रख के थोड़ी देर रहने देंगे थाकि वह लका सा थंडा गरम रहें जाए ज़्यादा गरम रहेंगा तो उसकी लुई नहीं बनेगी इसलिए उसको ढख के रख देंगे और उसके बाद में उसके अब देखोगे ना मेरे पपड बेल लेगे आप तो बोलोगे किस किस का नक्षा बनाया है कि मैं अभी ऐसा सीख रही हूं मेरे से इसा नहीं होता है अभी इसको दूप में सुखाना पड़ता है वह अच्छे से सूच जाएगा इसके बाद में ले आएंगे पर उसको तल के भी खा सकते हैं गेस पे भूंके भी खा सकते हैं और इसके बाजु में ना वह कुरोडी बनाईए गयो के आटे की उसको गयो का आटे सड़ा के बना आटे की कुरोडी बनाईए उसका भी मैं वीडियो डालूंगी कल नहीं तो परसो भी आप चेक आउट करना और गाईस आप कॉमेंट सही में बहुत कंजुजाए से करतो प्लीज कमेंट करो लाइक करो शेयर करो मुझे भी कोई मोटिवेशन मिलेगा मैं भी अच्छे अच् आप उसकी रही है ये दोखो पूरोडी सूख गई है पर रहाँ थोड़ी गीली लग रही है वह अच्छे सूख जाएगी ना मात में उसको एक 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 कंटेनल में भरके रखतेंगे तो उसकी सब्जी भी बना सकते हैं जैसे पपड की मनाते वैसे अच्छी लगती पर अच एक एक ही एक एक बनाना वह भी ठीक नहीं पर असे नया नया सीखना भी अच्छा लगता है बनाना भी एच्छा लगता है तो गाइज we मिलती उत्यू में अब एक नई वीडियो लेके प्यों तब के लिए बाइम ब्लीज मेरी चेनल को लाइक करें शेयर करो, सेस्क्राइब करो और मुझे भर भर के कमेंट करो तो आपका प्यारी तो चाहिए और कुछ नहीं मांग रही हूँ न ठीके बाई अपका प्यारी तो चाहिए तो उनका प्यारी तो चाहिए जिए सेस्क्राइब कर अपका नहीं । पाईब कर दो में झाँ करेंग अपका प्यारी तो झाल झाल